Good evening all of you. मैं रेणु त्रिपाठी मिश्रा सर की क्लास में आज हमारा paper 107 Assessment of Teaching and Learning है, इसको हम रिवीजन करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है मूल्यांकन से। मूल्यांकन दो शब्दों के योग से बना है। पहला ऑप्शन है मूल्य, दूसरा ऑप्शन है अंकन, थर्ड ऑप्शन है ए और बी दोनों और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, ए और बी दोनों। मूल्यांकन दो शब्दों से बना है, मूल्य और अंकन। नेक्स्ट क्वेश्चन, मापन का कार्य है। पहला ऑप्शन है निदान, दूसरा ऑप्शन है पूर्व कथन, थर्ड ऑप्शन है सफल और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। मापन के कार्य में आपका निदान, पूर्व कथन और साफल्य आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल्यांकन की प्रकृति है। पहला ऑप्शन है गुणात्मक, दूसरा ऑप्शन है परिमाणात्मक, थर्ड ऑप्शन है ए और बी दोनों और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, ए और बी दोनों। मूल्यांकन की प्रकृति गुणात्मक और परिमाणात्मक है, यानी कि क्वालिटेटिव और क्वांटिटी दोनों ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छे परीक्षण की विशेषता है। पहला ऑप्शन है विश्वसनीयता, दूसरा ऑप्शन है वैधता, थर्ड ऑप्शन है वस्तुनिष्ठता और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। अच्छे परीक्षण की विशेषता विश्वसनीयता, वैधता और वस्तुनिष्ठता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चरों के मुख्य प्रकार हैं। पहला ऑप्शन है सतत चर, दूसरा ऑप्शन है असतत चर, थर्ड ऑप्शन है ए और बी दोनों और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, ए और बी दोनों। चरों के मुख्य प्रकार में आपका सतत चर और असतत चर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मापन के स्तर हैं। पहला ऑप्शन है नामित स्तर, दूसरा ऑप्शन है क्रमित स्तर, थर्ड ऑप्शन है अंतराल स्तर और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। मापन के स्तर में नामित स्तर, दूसरा है आपका क्रमित स्तर और थर्ड है आपका अंतराल स्तर। मापन की बात करें तो मापन को एस एस स्टीफेंस ने चार भागों में चार स्तर इसके बताए थे। नामित स्तर जो कि नॉमिनल लेवल है, क्रमिक स्तर यानी कि ऑर्डिनल लेवल है, अंतराल स्तर यानी कि इंटरवल लेवल है और लास्ट आपका रेशियो लेवल है। ये चारों ही लेवल मापन के स्तर कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्वसनीयता गुणक से बोध होता है। पहला ऑप्शन है व्यक्तिगत त्रुटि का, दूसरा ऑप्शन है स्थिर त्रुटि का, थर्ड ऑप्शन है चर त्रुटि का और लास्ट ऑप्शन है अर्थापन त्रुटि का। इसका आंसर है सी, चर त्रुटि का। विश्वसनीय गुणक से बोध चर त्रुटि का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राप्तांकों का मुख्य घटक होता है। पहला ऑप्शन है वास्तविक अंक, दूसरा ऑप्शन है त्रुटि अंक, थर्ड ऑप्शन है ए और बी दोनों और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, ए और बी दोनों। प्राप्तांकों का मुख्य घटक में आपका वास्तविक अंक और त्रुटि अंक होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्वसनीयता ज्ञात करने की विधि है। पहला ऑप्शन है तुल्यता गुणक, दूसरा ऑप्शन है स्थायित्व गुणक, थर्ड ऑप्शन है आंतरिक स्थायित्व गुणक और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। विश्वसनीयता ज्ञात करने की विधि तुल्यता गुणक, स्थायित्व गुणक और आंतरिक स्थायित्व गुणक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुनर्परीक्षण विधि अधिक उपयुक्त है। पहला ऑप्शन है शक्ति परीक्षण में, दूसरा ऑप्शन है गति परीक्षण में, थर्ड ऑप्शन है गत्यात्मक परीक्षण में और लास्ट ऑप्शन है इन सभी में। इसका आंसर है बी, गति परीक्षण में। पुनर्परीक्षण विधि अधिक उपयुक्त गति परीक्षण में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिक शुद्ध विश्वसनीयता गुणक प्राप्त होता है। पहला ऑप्शन है अर्धविच्छेदित विधि से, दूसरा ऑप्शन है पुनर्परीक्षण विधि से, थर्ड ऑप्शन है हाइट विधि से और लास्ट ऑप्शन है तार्किक तुल्यता विधि से। इसका आंसर है सी, हाइट विधि से। अधिक शुद्ध विश्वसनीयता गुणक प्राप्त होता है आपका हाइट विधि से। विश्वसनीयता गुणांक ज्ञात करने की ये चारों विधि है, अर्धविच्छेदित विधि, पुनर्परीक्षण विधि, हाइट विधि और तार्किक तुल्यता विधि। इसे भी आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्वसनीयता गुणक के अर्थ होता है। पहला ऑप्शन है आंतरिक सहसंबंध गुणक, दूसरा ऑप्शन है मानदंड से सहसंबंध गुणक, थर्ड ऑप्शन है परीक्षण का स्वयं से सहसंबंध गुणक और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है सी, परीक्षण का स्वयं से सहसंबंध गुणक। विश्वसनीयता गुणक का अर्थ होता है परीक्षण का स्वयं से सहसंबंध गुणक होना। नेक्स्ट क्वेश्चन, चरिता विश्लेषण विधि को दिया। पहला ऑप्शन है अनस्टेसी ने, दूसरा ऑप्शन है लिंडक्विस्ट ने, थर्ड ऑप्शन है हाइट ने और लास्ट ऑप्शन है कूडर ने। इसका आंसर है सी, हाइट ने। चरिता विश्लेषण विधि को हाइट ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्वसनीयता गुणक को प्रभावित करते हैं। पहला ऑप्शन है परीक्षण की गत्यात्मकता, दूसरा ऑप्शन है परीक्षण में प्रश्नों की संख्या, थर्ड ऑप्शन है विश्वसनीय विधि का उपयोग और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। विश्वसनीयता गुणांक को प्रभावित करने वाले परीक्षण की गत्यात्मकता, परीक्षण में प्रश्नों की संख्या और विश्वसनीय विधि का उपयोग करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैधता गुणक से बोध होता है। पहला ऑप्शन है चर त्रुटि से, दूसरा ऑप्शन है स्थिर त्रुटि का, थर्ड ऑप्शन है अर्थापन त्रुटि का और लास्ट ऑप्शन है व्यक्तिगत त्रुटि का। इसका आंसर है बी, स्थिर त्रुटि का। वैधता गुणक का बोध स्थिर त्रुटि से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राप्तांकों का मुख्य घटक मानते हैं। पहला ऑप्शन है सम्मिलित कारक को, दूसरा ऑप्शन है विशिष्ट कारक को, थर्ड ऑप्शन है त्रुटि कारक को और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। प्राप्तांकों के मुख्य घटक में आपका सम्मिलित कारक, विशिष्ट कारक और त्रुटि कारक आता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वैधता का मुख्य व्यवहार होता है। पहला ऑप्शन है परीक्षण व्यवहार को, दूसरा ऑप्शन है मानसिक पक्ष व्यवहार को, थर्ड ऑप्शन है मानदंड व्यवहार को और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। वैधता का मुख्य व्यवहार परीक्षण व्यवहार को, मानसिक पक्ष व्यवहार को और मानदंड व्यवहार को होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैधता गुणक की गणना विधि है। पहला ऑप्शन है सहसंबंध विधि, दूसरा ऑप्शन है अनुमानित तालिका विधि, थर्ड ऑप्शन है पुष्टिकरण विधि और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। वैधता गुणक की गणना की विधि की बात करें तो इसमें सहसंबंध विधि, अनुमानित तालिका विधि और पुष्टिकरण विधि आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैधता ज्ञात करने का मुख्य आयाम है। पहला ऑप्शन है तार्किक आयाम, दूसरा ऑप्शन है अनुभवजन्य आयाम, थर्ड ऑप्शन है ए और बी दोनों और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, ए और बी दोनों। वैधता ज्ञात करने का मुख्य आयाम तार्किक आयाम और अनुभवजन्य आयाम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानकों का मुख्य रूप है। पहला ऑप्शन है आयु मानक, दूसरा ऑप्शन है शतांश माया मानक, थर्ड ऑप्शन है नव स्तर मानक और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है ए, आयु मानक। मानकों का मुख्य रूप आयु मानक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आयु मानक का उपयोग होता है। पहला ऑप्शन है निष्पत्ति परीक्षण, दूसरा ऑप्शन है बुद्धि परीक्षण, थर्ड ऑप्शन है प्रवणता परीक्षण और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है बी, बुद्धि परीक्षण। आयु मानक का उपयोग बुद्धि परीक्षण के लिए होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रेड मानक का उपयोग होता है। पहला ऑप्शन है प्रवणता परीक्षण में, दूसरा ऑप्शन है बुद्धि परीक्षण में, तीसरा ऑप्शन निष्पत्ति परीक्षण में और लास्ट ऑप्शन है इन सभी में। इसका आंसर है सी, निष्पत्ति परीक्षण में। ग्रेड मानक का उपयोग निष्पत्ति परीक्षण में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यवसाय की मुख्य विशेषता है। पहला ऑप्शन है मानक, दूसरा ऑप्शन है आचार संहिता, थर्ड ऑप्शन प्रतिबद्धता और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। व्यवसाय की मुख्य विशेषता में मानक, आचार संहिता और प्रतिबद्धता होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्कूली शिक्षा की जवाबदेही होती है। पहला ऑप्शन है शिक्षक, दूसरा ऑप्शन है प्राचार्य, थर्ड ऑप्शन है प्रबंधक और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। स्कूली शिक्षा की जवाबदेही शिक्षक, प्रबंधक और प्राचार्य की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्यार्थियों द्वारा शिक्षकों के मूल्यांकन की शुरुआत हुई। पहला ऑप्शन है इंग्लैंड, दूसरा ऑप्शन है अमेरिका, थर्ड ऑप्शन है रूस और लास्ट ऑप्शन है जापान। इसका आंसर है बी, अमेरिका। विद्यार्थियों द्वारा शिक्षकों का मूल्यांकन की शुरुआत अमेरिका से हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्यार्थियों द्वारा शिक्षकों के मूल्यांकन को प्रभावित करने वाले घटक हैं। पहला ऑप्शन है दार्शनिक घटक, दूसरा ऑप्शन है शैक्षिक घटक, थर्ड ऑप्शन है सामाजिक घटक और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। विद्यार्थियों द्वारा शिक्षकों के मूल्यांकन को प्रभावित करने वाले घटक में आपका दार्शनिक घटक, शैक्षिक घटक और सामाजिक घटक आता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचार्य की भूमिका होती है। पहला ऑप्शन है नेतृत्व, दूसरा ऑप्शन है प्रशासन, थर्ड ऑप्शन है पर्यवेक्षक और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। प्राचार्य की भूमिका में आपका नेतृत्व, प्रशासन और पर्यवेक्षक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में छात्रों द्वारा शिक्षकों के मूल्यांकन की शिक्षा में संतुति की। पहला ऑप्शन है महरोत्रा समिति ने, दूसरा ऑप्शन है हंसा मेहता समिति ने, थर्ड ऑप्शन है रेड्डी समिति ने और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, रेड्डी समिति ने। भारत में छात्रों द्वारा शिक्षकों के मूल्यांकन की शिक्षा की संतुति रेड्डी समिति ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीयर रेटिंग मूल्यांकन विधि है। पहला ऑप्शन है छात्र, दूसरा ऑप्शन है शिक्षक, थर्ड ऑप्शन है प्रबंधक और लास्ट ऑप्शन है प्राचार्य। इसका आंसर है बी, शिक्षक। पीयर रेटिंग मूल्यांकन विधि शिक्षक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपलब्धि परीक्षण से जानकारी होती है। पहला ऑप्शन है शैक्षिक उपलब्धियों की, दूसरा ऑप्शन है शैक्षिक कमजोरियों की, थर्ड ऑप्शन है ए और बी दोनों की और लास्ट ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है ए, शैक्षिक उपलब्धि की। उपलब्धि परीक्षण की जानकारी शैक्षिक उपलब्धि से की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निदानात्मक परीक्षण में महत्व दिया जाता है। पहला ऑप्शन है सही उत्तरों को, दूसरा ऑप्शन है गलत उत्तरों को, थर्ड ऑप्शन है ए और बी दोनों को और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है बी, गलत उत्तरों को। निदानात्मक परीक्षण में महत्व दिया जाता है गलत उत्तरों को। नेक्स्ट क्वेश्चन, निबंधात्मक परीक्षण की विशेषता है। पहला ऑप्शन है अभिव्यक्ति क्षमता, दूसरा ऑप्शन है सुलेख, थर्ड ऑप्शन है भाषा का उपयोग और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। निबंधात्मक परीक्षण की विशेषता में आपका अभिव्यक्ति क्षमता, सुलेख और भाषा का उपयोग आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वस्तुनिष्ठ परीक्षण की विशेषता होती है। पहला ऑप्शन है वैधता, दूसरा ऑप्शन है विश्वसनीयता, थर्ड ऑप्शन है ए और बी दोनों और लास्ट ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, ए और बी दोनों। वस्तुनिष्ठ परीक्षा की विशेषता वैधता और विश्वसनीयता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संचयी आलेख से जानकारी होती है। पहला ऑप्शन है मानसिक स्तर में, दूसरा ऑप्शन है शैक्षिक प्रगति में, थर्ड ऑप्शन है शैक्षिक उपलब्धि में और लास्ट ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है बी, शैक्षिक प्रगति में। संचयी आलेख की जानकारी शैक्षिक प्रगति में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपलब्धि परीक्षण के मुख्य प्रकार हैं। पहला ऑप्शन है मौखिक परीक्षा, दूसरा ऑप्शन है कार्यपरक परीक्षा, थर्ड ऑप्शन लिखित परीक्षा और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। उपलब्धि परीक्षण के मुख्य प्रकार में आपका मौखिक, लिखित और कार्यपरक परीक्षा आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गलत उत्तरों को महत्व दिया जाता है। पहला ऑप्शन है निष्पत्ति परीक्षण में, दूसरा ऑप्शन है निदानात्मक परीक्षण में, थर्ड ऑप्शन है ए और बी दोनों और लास्ट ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, ए और बी दोनों। गलत उत्तरों को महत्व दिया जाता है निष्पत्ति परीक्षण में और निदानात्मक परीक्षण में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षण तथा अनुदेशन में सुधार हेतु प्रयुक्त करते हैं। पहला ऑप्शन है उपलब्धि परीक्षण को, दूसरा ऑप्शन है निदानात्मक परीक्षण को, थर्ड ऑप्शन है मौखिक परीक्षण को और लास्ट ऑप्शन है कार्यपरक परीक्षण को। इसका आंसर है बी, निदानात्मक परीक्षण को। शिक्षण तथा अनुदेशन में सुधार हेतु निदानात्मक परीक्षण को प्रयुक्त करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, परीक्षण निर्माण के कितने चरण हैं? पहला ऑप्शन है पाँच, दूसरा ऑप्शन है दस, तीसरा ऑप्शन है बारह और लास्ट ऑप्शन है पंद्रह। इसका आंसर है बी, दस। परीक्षण निर्माण को दस चरण में विभाजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, परीक्षण एकांश मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं? पहला ऑप्शन है दो, दूसरा ऑप्शन है तीन, तीसरा ऑप्शन है चार और लास्ट ऑप्शन है पाँच। इसका आंसर है ए, दो। परीक्षण एकांश को मुख्यतः दो प्रकार होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी परीक्षण की वैधता उसकी वह सीमा है जिस सीमा तक वह वही मापता है जिसके लिए उसका निर्णय किया गया है। यह परिभाषा किसकी है? पहला ऑप्शन है गैरेट, दूसरी दूसरा ऑप्शन है क्रॉनबैक, थर्ड ऑप्शन है बोगार्डस और लास्ट ऑप्शन है लुंडबर्ग। इसका आंसर है बी, क्रॉनबैक। क्रॉनबैक की परिभाषा है कि किसी परीक्षण की वैधता उसकी वह सीमा है जिस सीमा तक वह वही मापता है जिसके लिए उसका निर्णय किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वस्तुनिष्ठ एकांश पर आधारित प्रश्न पत्रों का निर्माण होता है। पहला ऑप्शन है कठिन, दूसरा ऑप्शन है सरल, थर्ड ऑप्शन है कभी कठिन कभी सरल और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है ए, कठिन। वस्तुनिष्ठ एकांश पर आधारित प्रश्न पत्रों का निर्माण कठिन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक निष्पत्ति अथवा क्षमता परीक्षण यह ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है कि व्यक्ति ने क्या और कितना सीखा और वह कोई कार्य कितनी भली प्रकार से कर लेता है। यह परिभाषा किसने दी? पहला ऑप्शन है फ्रीमैन, दूसरा ऑप्शन है नील, थर्ड ऑप्शन है सुपर और last option doctor Mahesh Bhargava. इसका आंसर है बी, नील। नील का नील की परिभाषा है कि एक निष्पत्ति अथवा क्षमता परीक्षण यह ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है कि व्यक्ति ने क्या और कितना सीखा और वह कोई कार्य कितनी भली प्रकार से कर लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विषय वस्तु के आधार पर मानकीकृत उपलब्धि परीक्षण कितने प्रकार के होते हैं? पहला ऑप्शन है दो, दूसरा ऑप्शन है तीन, तीसरा ऑप्शन है चार और लास्ट ऑप्शन है पाँच। इसका आंसर है ए, दो। विषय वस्तु के आधार पर मानकीकृत उपलब्धि परीक्षण दो प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टैनफोर्ड निष्पत्ति परीक्षण का प्रकाशन कब हुआ? पहला ऑप्शन है 1929, दूसरा ऑप्शन 1919, थर्ड ऑप्शन 1939 और लास्ट ऑप्शन 1949। इसका आंसर है ए, 1929। स्टैनफोर्ड निष्पत्ति परीक्षण का प्रकाशन 1929 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आयोवा उपलब्धि परीक्षण माला की स्थापना कब हुई? पहला ऑप्शन 1925, दूसरा ऑप्शन 1915, थर्ड ऑप्शन 1935 और लास्ट ऑप्शन 1955। इसका आंसर है बी, 1915। आयोवा उपलब्धि परीक्षण माला की स्थापना 1915 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आयोवा शैक्षिक विकास परीक्षण की स्थापना कब हुई? पहला ऑप्शन 1925, दूसरा ऑप्शन 1952, थर्ड ऑप्शन 1955 और लास्ट ऑप्शन 1928। इसका आंसर है ए 1925। आयोवा शैक्षिक विकास परीक्षण की स्थापना 1925 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोऑपरेटिव उपलब्धि परीक्षण का निर्माण कब हुआ? पहला ऑप्शन है 1984, दूसरा ऑप्शन 1950, थर्ड ऑप्शन 1960 और लास्ट ऑप्शन 1924। इसका आंसर है बी 1950। कोऑपरेटिव उपलब्धि परीक्षण का निर्माण 1950 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, एसआरए उपलब्धि परीक्षण का निर्माण कब हुआ? पहला ऑप्शन 1925, दूसरा ऑप्शन है 1948, थर्ड ऑप्शन 1957, लास्ट ऑप्शन 1920। इसका आंसर है सी 1957। एसआरए उपलब्धि परीक्षण का निर्माण 1957 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेट्रोपोलियन उपलब्धि परीक्षण का निर्माण कब हुआ? पहला ऑप्शन 1935, दूसरा ऑप्शन 1920, थर्ड ऑप्शन 1948 और लास्ट ऑप्शन 1925। इसका आंसर है सी 1948। मेट्रोपोलियन उपलब्धि परीक्षण का निर्माण 1948 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैलिफोर्निया उपलब्धि परीक्षण का निर्माण कब हुआ? पहला ऑप्शन 1957, दूसरा ऑप्शन है 1920, थर्ड ऑप्शन है 1948 और लास्ट ऑप्शन है 1925। इसका आंसर है बी 1920। कैलिफोर्निया उपलब्धि परीक्षण का निर्माण 1920 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रमाणित उपलब्धि परीक्षण में विश्वसनीयता का मान कितना होता है? पहला ऑप्शन है 0.50 से 0.75 तक, दूसरा ऑप्शन है 0.80 से 0.95 तक, थर्ड ऑप्शन है 0.75 से 0.90 तक और लास्ट ऑप्शन है 0.90 से 0.99 तक। इसका आंसर है ए 0.50 से 0.75 तक। प्रमाणित उपलब्धि परीक्षण में विश्वसनीयता का मान 0.50 से 0.75 तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्णयात्मक परीक्षण एक परीक्षा है जो एक सीमित विषय क्षेत्र में छात्रों की उपलब्धि नापकर उनकी दुर्बलता को ज्ञात करती है, जिससे कि उपचारात्मक कार्यवाही के लिए उपयुक्त आधार प्राप्त हो सके। यह परिभाषा किसने दी? पहला ऑप्शन है गुड, दूसरा ऑप्शन है सुपर, थर्ड ऑप्शन है फ्रीमैन और लास्ट ऑप्शन है डॉक्टर महेश भार्गव। इसका आंसर है बी सुपर। सुपर ने परिभाषा दी कि निदानात्मक परीक्षण एक परीक्षा है जो एक सीमित विषय क्षेत्र में छात्रों की उपलब्धि नापकर उनकी दुर्बलता को ज्ञात करती है, जिससे कि उपचारात्मक कार्यवाही के लिए उपयुक्त आधार प्राप्त हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपलब्धि परीक्षण का विषय क्षेत्र होता है। पहला ऑप्शन है संकुचित, दूसरा ऑप्शन है व्यापक, थर्ड ऑप्शन है कभी संकुचित कभी व्यापक और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है ए संकुचित। उपलब्धि परीक्षण का विषय क्षेत्र संकुचित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकांश विश्लेषण के कितने बार सोपान होते हैं? पहला ऑप्शन है दो, दूसरा ऑप्शन है तीन, तीसरा ऑप्शन है चार और लास्ट ऑप्शन है पाँच। इसका आंसर है बी तीन। एकांश विश्लेषण के तीन सोपान होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी एकांश को सही हल वाले समूह का अनुपात कठिनाई को निर्धारित करने वाली विधि है, यह परिभाषा किसने दी? पहला ऑप्शन है टाटे, दूसरा ऑप्शन है महेश भार्गव, थर्ड ऑप्शन है गैरेट और लास्ट ऑप्शन है गुड। इसका आंसर है ए टाटे। टाटे की परिभाषा है कि किसी एकांश को सही हल वाले समूह का अनुपात कठिनाई को निर्धारित करने वाली विधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकांश की कठिनाई को ज्ञात करने के लिए उपयोगी विधि एकांश को सही हल करने वाले परीक्षार्थियों के अनुपात को ज्ञात करने में निहित है। अनुपात जितना कम होगा एकांश उतना ही कठिन होगा। यह परिभाषा किसने दी? पहला ऑप्शन है टाटे, दूसरा ऑप्शन है गुड, थर्ड ऑप्शन है गैरेट और लास्ट ऑप्शन है सुपर। इसका आंसर है सी गैरेट। गैरेट की परिभाषा है कि एकांश की कठिनता को ज्ञात करने की उपयोगी विधि एकांश को सही हल करने वाले परीक्षार्थियों के अनुपात को ज्ञात करने में निहित है। अनुपात जितना कम होगा एकांश उतना ही कठिन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्धि लब्धि का प्रत्यय दिया। पहला ऑप्शन है थर्स्टन ने, दूसरा ऑप्शन है स्पेयरमैन ने, थर्ड ऑप्शन है बीने ने और लास्ट ऑप्शन है गिलफोर्ड ने। इसका आंसर है सी बीने ने। बुद्धि लब्धि का प्रत्यय बीने ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्धि की प्राथमिक मानसिक योग्यताओं का प्रत्यय दिया। पहला ऑप्शन है गिलफोर्ड ने, दूसरा ऑप्शन है बर्ट ने, थर्ड ऑप्शन है थर्स्टन ने और लास्ट ऑप्शन है स्पेयरमैन ने। इसका आंसर है सी थर्स्टन ने। बुद्धि की प्राथमिक मानसिक योग्यता यानी कि पीएमए थ्योरी का प्रत्यय थर्स्टन ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा निर्देशन में सबसे अधिक बुद्धि परीक्षण का उपयोग है। पहला ऑप्शन है शाब्दिक परीक्षण, दूसरा ऑप्शन है अशाब्दिक परीक्षण, थर्ड है प्रयोगात्मक परीक्षण और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है बी अशाब्दिक। शिक्षा निर्देशन में सबसे अधिक बुद्धि परीक्षण का प्रयोग अशाब्दिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जेपी गिलफोर्ड ने बुद्धि के तत्व दिए। पहला ऑप्शन है आठ तत्व, दूसरा ऑप्शन है छः तत्व, तीसरा ऑप्शन है 120 तत्व और लास्ट ऑप्शन है दो तत्व। इसका आंसर है सी 120 तत्व। जेपी गिलफोर्ड ने बुद्धि के तत्व 120 दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्पीयरमैन का बुद्धि का सिद्धांत है। पहला ऑप्शन है एकल तत्व सिद्धांत, दूसरा ऑप्शन है बहुतत्व सिद्धांत, थर्ड ऑप्शन है द्वितत्व सिद्धांत और लास्ट ऑप्शन है सामूहिक तत्व सिद्धांत। इसका आंसर है सी द्वितत्व सिद्धांत। स्पीयरमैन का बुद्धि का सिद्धांत द्वितत्व सिद्धांत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्धि लब्धि का प्रत्यय दिया। पहला ऑप्शन है थर्स्टन ने, दूसरा ऑप्शन है स्पीयरमैन ने, थर्ड ऑप्शन है बीने ने और लास्ट ऑप्शन है गिलफोर्ड ने। इसका आंसर है सी बीने ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, सृजनात्मक परीक्षण के मुख्य प्रकार हैं। पहला ऑप्शन है शाब्दिक परीक्षण, दूसरा ऑप्शन है अशाब्दिक परीक्षण, थर्ड ऑप्शन है प्रयोगात्मक परीक्षण और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी ये सभी। सृजनात्मक परीक्षण के मुख्य प्रकार में आपका शाब्दिक, अशाब्दिक और प्रयोगात्मक परीक्षण आता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्धि की प्राथमिक मानसिक योग्यता का प्रत्यय दिया। पहला ऑप्शन है गिलफोर्ड ने, दूसरा ऑप्शन है बर्ट ने, थर्ड ऑप्शन है थर्स्टन ने और लास्ट ऑप्शन है स्पीयरमैन ने। इसका आंसर है सी, थर्स्टन ने। बुद्धि की प्राथमिक मानसिक योग्यताओं का प्रत्यय थर्स्टन ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा निर्देशन में सबसे अधिक बुद्धि परीक्षण का उपयोग है। पहला ऑप्शन है शाब्दिक परीक्षण, दूसरा ऑप्शन है अशाब्दिक परीक्षण, थर्ड ऑप्शन है प्रयोगात्मक परीक्षण और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है बी, अशाब्दिक। शिक्षा निर्देशन में सबसे अधिक बुद्धि परीक्षण का उपयोग अशाब्दिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सृजनात्मक परीक्षा की रचना की। पहला ऑप्शन है जलोटा ने, दूसरा ऑप्शन है बाकर मेहंदी ने, थर्ड ऑप्शन है मेहता ने और लास्ट ऑप्शन है भाटिया ने। इसका आंसर है बी, बाकर मेहंदी ने। भारत में सृजनात्मक परीक्षा की रचना बाकर मेहंदी ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तित्व का सिद्धांत है। पहला ऑप्शन है द्विकारक सिद्धांत, दूसरा ऑप्शन है प्राथमिक योग्यता सिद्धांत, थर्ड ऑप्शन है विश्लेषणात्मक सिद्धांत और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है सी, मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत। व्यक्तित्व के सिद्धांत में आपका मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तित्व परीक्षण का मुख्य रूप है। पहला ऑप्शन है प्रक्षेपी परीक्षण, दूसरा ऑप्शन है अप्रक्षेपी परीक्षण, थर्ड ऑप्शन है दोनों ही प्रकार और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, दोनों ही प्रकार। व्यक्तित्व परीक्षण के मुख्य रूप में आपका प्रक्षेपी और अप्रक्षेपी परीक्षण आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तित्व के मुख्य पक्ष हैं। पहला ऑप्शन है अभिरुचियाँ, दूसरा ऑप्शन है अभिवृत्तियाँ, थर्ड ऑप्शन है मूल्य और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। व्यक्तित्व के मुख्य पक्ष में आपके अभिरुचियाँ, अभिवृत्तियाँ और मूल्य आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तित्व मापन का उपयोग किया जाता है। पहला ऑप्शन है अप्रक्षेपी परीक्षण, दूसरा ऑप्शन है प्रक्षेपी परीक्षण, थर्ड ऑप्शन है दोनों ही और लास्ट ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है बी, प्रक्षेपी परीक्षण। व्यक्तित्व मापन का उपयोग प्रक्षेपी परीक्षण में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तित्व मापन का उपयोग किया जाता है। पहला ऑप्शन शैक्षणिक निर्देशन, दूसरा ऑप्शन व्यावसायिक निर्देशन, थर्ड ऑप्शन व्यक्तित्व निर्देशन और लास्ट ऑप्शन पारिवारिक निर्देशन। इसका आंसर है सी, व्यक्तित्व निर्देशन। व्यक्तित्व मापन का उपयोग व्यक्तित्व निर्देशन में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रक्षेपी व्यक्तित्व परीक्षण का उदाहरण है। पहला ऑप्शन रोर्शाक परीक्षण, दूसरा ऑप्शन है प्रसंगात्मक परीक्षण, थर्ड ऑप्शन है वाक्यपूर्ति परीक्षण और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। प्रक्षेपी व्यक्तित्व परीक्षण का उदाहरण में आपका रोर्शाक परीक्षण, प्रसंगात्मक परीक्षण और वाक्यपूर्ति परीक्षण आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तित्व की विशेषता होती है। पहला ऑप्शन है चरित्र, दूसरा ऑप्शन है प्रवृत्तियाँ, थर्ड ऑप्शन है वंशानुक्रम और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। व्यक्तित्व की विशेषता में आपका चरित्र, वंशानुक्रम और प्रवृत्तियाँ आती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अचेतन मस्तिष्क का पक्ष है। पहला ऑप्शन है इदम, दूसरा ऑप्शन है अहम, थर्ड ऑप्शन है परा अहम और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। अचेतन मस्तिष्क में पक्ष आपका इदम, अहम और पराहम है। इदम, अहम, पराहम यानी कि इड, ईगो, सुपर ईगो, जो कि फ्रायड की है, सिगमंड फ्रायड की है, उन्होंने इन्होंने मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत में इसको दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोविश्लेषण सिद्धांत का प्रतिपादन किया। पहला ऑप्शन है कैटल ने, दूसरा ऑप्शन है आलपोर्ट ने, थर्ड ऑप्शन है फ्रायड ने और लास्ट ऑप्शन है कर्ट लेविन ने। इसका आंसर है सी, फ्रायड ने। मनोविश्लेषण सिद्धांत का प्रतिपादन सिगमंड फ्रायड ने किया था। सिगमंड फ्रायड का जो थ्योरी है मनोविश्लेषण सिद्धांत, इसको मिश्रा सर ने बहुत अच्छी तरह पढ़ाया है डिटेल में, इसे आप देख लीजिएगा। इसमें से कुछ क्वेश्चंस आते ही आते हैं, इसको आप जरूर देख लीजिए, मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तित्व के प्राकृतिक लक्षण होते हैं। पहला ऑप्शन है गुणों का एकीकरण, दूसरा ऑप्शन है विशेषताएं, थर्ड ऑप्शन है वंशानुक्रम तथा वातावरण और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। व्यक्तित्व के प्राकृतिक लक्षण में आपका गुणों का एकीकरण, विशेषताएं और वंशानुक्रम वंशानुक्रम तथा वातावरण आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांख्यिकी का अर्थ है। पहला ऑप्शन है अध्ययन का विषय, दूसरा ऑप्शन है समूह का मापन या सूचांक, थर्ड ऑप्शन है प्राप्तांकों को सार्थक बनाना और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। सांख्यिकी अर्थ अध्ययन का विषय, समूह का मापन या सूचांक या प्राप्तांकों का सार्थक बनाना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांख्यिकी का उपयोग करते हैं। पहला ऑप्शन है प्रदत्तों के विश्लेषण में, दूसरा ऑप्शन है जनसंख्या की विशेषताओं का अनुमान लगाने में, थर्ड ऑप्शन है न्यादर्श की त्रुटि को कम करने में और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। सांख्यिकी का उपयोग हम प्रदत्तों के विश्लेषण में करते हैं, जनसंख्या की विशेषताओं का अनुमान लगाने में करते हैं और न्यादर्श की त्रुटि को कम करने में करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आवृत्ति वितरण तालिका के वर्गीकरण का रूप है। पहला ऑप्शन है बाह्य वर्गांतर, दूसरा ऑप्शन है आंतरिक वर्गांतर, थर्ड ऑप्शन है सीमांकित वर्गांतर और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। आवृत्ति वितरण तालिका के वर्गीकरण के रूप में आपका बाह्य, आंतरिक और सीमांकित वर्गांतर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आवृत्ति वितरण तालिका बनाने की विधि है। पहला ऑप्शन है टैली लगाकर, दूसरा ऑप्शन है प्राप्तांकों को अंकित करके, थर्ड ऑप्शन है ए और बी दोनों ही और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, ए और बी दोनों ही। आवृत्ति वितरण तालिका बनाने की विधि टैली लगाकर और प्राप्तांकों को अंकित करके होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांख्यिकी का उपयोग करते हैं। पहला ऑप्शन है निर्देशन की प्रक्रिया में, दूसरा ऑप्शन है शोध की प्रक्रिया में, थर्ड ऑप्शन है समूह की तुलना में और लास्ट ऑप्शन इन सभी में। इसका आंसर है डी, इन सभी में। सांख्यिकी का उपयोग निर्देशन की प्रक्रिया में, शोध की प्रक्रिया में और समूह की तुलना में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांख्यिकी चर राशि है। पहला ऑप्शन है सतत चर राशि, दूसरा ऑप्शन है खंडित चर राशि, थर्ड ऑप्शन है ए और बी दोनों और लास्ट ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, ए और बी दोनों। सांख्यिकी चर राशि में सतत चर और खंडित चर राशि होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, आवृत्ति वितरण में वर्गांतर का रूप है ten to nineteen, ten to twenty, nine point five to nine nineteen point five और लास्ट ऑप्शन है ये सभी। इसका आंसर है डी, ये सभी। आवृत्ति वितरण में वर्गांतर के रूप में आपका ten to nineteen, ten to twenty, nine point five to nineteen point five भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांख्यिकी का पिता कहा जाता है। पहला ऑप्शन है गॉटफ्राइड एकेनवाल को, दूसरा ऑप्शन है हॉरेंस स्क्रेराइस को, थर्ड ऑप्शन है टिपेट को और लास्ट ऑप्शन है बोर्डिंग को। इसका आंसर है ए, गॉटफ्राइड एकेनवाल को। सांख्यिकी का पिता गॉटफ्राइड एकेनवाल को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांख्यिकी की सर्वोपयुक्त परिभाषा दी है। पहला ऑप्शन है बोगार्टन ने, दूसरा ऑप्शन है हॉरेस सेक्राइटिस ने, थर्ड ऑप्शन है टिपेट ने और लास्ट ऑप्शन है बोर्डिंग ने। इसका आंसर है बी, हॉरेंस क्राइस्ट ने। हॉरेंस क्राइस्ट ने सांख्यिकी की सर्वोपयुक्त परिभाषा दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांख्यिकी है केवल विज्ञान, दूसरा ऑप्शन है केवल कला, थर्ड ऑप्शन है विज्ञान व कला दोनों और लास्ट ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, विज्ञान व कला दोनों। सांख्यिकी विज्ञान और कला दोनों ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांख्यिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया। पहला ऑप्शन है सेवनटीन फोर्टी वन में, दूसरा ऑप्शन है सेवनटीन फोर्टी नाइन में, थर्ड ऑप्शन है सेवनटीन फिफ्टी नाइन में और लास्ट ऑप्शन है नाइनटीन सिक्सटी वन में। इसका आंसर है बी, सेवनटीन फोर्टी नाइन में। सांख्यिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग सेवनटीन फोर्टी नाइन में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांख्यिकी के नियम हैं। पहला ऑप्शन है सीमित, दूसरा ऑप्शन है विस्तृत, थर्ड ऑप्शन है सार्वभौमिक और लास्ट ऑप्शन है गलत। इसका आंसर है सी, सार्वभौमिक। सांख्यिकी के नियम सार्वभौमिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांख्यिकी को उचित रूप से माध्ययों का विज्ञान कहा जाता है, यह परिभाषा दी है। पहला ऑप्शन है टिपेट ने, दूसरा ऑप्शन है बाउले ने, थर्ड ऑप्शन है बोगिटन ने और लास्ट ऑप्शन है होरेस सेक्राइस ने। इसका आंसर है बी, बाउले ने। सांख्यिकी को उचित रूप से माध्ययों का विज्ञान कहा जाता है, यह परिभाषा बाउले ने दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी संख्याएं समंक नहीं होती, यह कथन है। पहला ऑप्शन है बोडिगटन का, दूसरा ऑप्शन है स्पर एंड बोमिनी का, थर्ड ऑप्शन है टिपेट का और लास्ट ऑप्शन है बाउले का। इसका आंसर है बी, स्पर एंड बोमिनी का। सभी संख्याएं समक नहीं होती, यह कथन स्पर एंड बोमिनी का है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विजातीय समकों से प्राप्त निष्कर्ष होते हैं। पहला ऑप्शन है शुद्ध, दूसरा ऑप्शन है भ्रामक, थर्ड ऑप्शन है अंशतः शुद्ध और लास्ट ऑप्शन है अंशतः भ्रामक। इसका आंसर है बी, भ्रामक। विजातीय असमंकों से प्राप्त निष्कर्ष होते हैं, भ्रामक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांख्यिकी अनुमानों एवं संभाविता का विज्ञान है, यह परिभाषा दी है। पहला ऑप्शन है बाउले ने, दूसरा ऑप्शन है टिपेट ने, थर्ड ऑप्शन है बोगिटन ने और लास्ट ऑप्शन है होरेंस क्राइस्ट ने। इसका आंसर है सी, बोगिटन ने। सांख्यिकी अनुमानों एवं संभाविताओं का विज्ञान है, यह परिभाषा बोडिगटन ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो परस्पर विरोधी प्रकृति के तथ्यों के प्रदर्शन के लिए किस दंड चित्र का प्रयोग किया जाता है?
पहला ऑप्शन है बहुगुणित दंड चित्र, दूसरा ऑप्शन है विचलन दंड चित्र, थर्ड ऑप्शन है द्विदिशा दंड चित्र और लास्ट ऑप्शन है प्रतिशत अंतर्विभक्त दंड चित्र। इसका आंसर है बी, विचलन दंड चित्र। दो परस्पर विरोधी प्रकृति के तथ्यों के प्रदर्शन के लिए विचलन दंड चित्र का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विचलन दंड चित्र प्रदर्शित करते हैं। पहला ऑप्शन है दो परस्पर, दूसरा ऑप्शन है दो समान प्रकृति के तथ्य, थर्ड ऑप्शन है ए और बी दोनों और लास्ट ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है ए, दो परस्पर। विचलन दंड चित्र प्रदर्शित करते हैं दो परस्पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, साधारण आयत चित्र में ध्यान रखा जाता है। पहला ऑप्शन है केवल लंबाई का, दूसरा ऑप्शन लंबाई एवं चौड़ाई दोनों का, थर्ड ऑप्शन लंबाई व ऊंचाई का और लास्ट ऑप्शन लंबाई चौड़ाई व ऊंचाई का। इसका आंसर है बी, लंबाई एवं चौड़ाई दोनों का। साधारण आयत चित्र में ध्यान रखा जाता है लंबाई और चौड़ाई दोनों का। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांख्यिकी एक विज्ञान नहीं है, यह एक वैज्ञानिक विधि है, यह कथन है। पहला ऑप्शन है क्रास्टन एवं क्राउडेन का, दूसरा ऑप्शन है ए एल बाउले का, थर्ड ऑप्शन है टीपेट का और लास्ट ऑप्शन है रॉबर्ट्स का। इसका आंसर है ए, क्रास्टन एवं क्राउडेन का। सांख्यिकी एक विज्ञान नहीं है, यह एक वैज्ञानिक विधि है, यह कथन क्रॉस्टन व क्राउडेन ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्विविमीय चित्रों में ध्यान रखा जाता है। पहला ऑप्शन केवल ऊंचाई का, दूसरा ऑप्शन है केवल उन लंबाई का, थर्ड ऑप्शन है केवल चौड़ाई का और लास्ट ऑप्शन इन तीनों का। इसका आंसर है डी, इन तीनों का। द्विविमीय चित्रों में ध्यान रखा जाता है केवल ऊंचाई, लंबाई और चौड़ाई का। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाई अक्ष का प्रारंभ किया जाता जाना चाहिए। पहला ऑप्शन है फाइव से, दूसरा ऑप्शन है दस से, तीसरा ऑप्शन है ज़ीरो से और लास्ट ऑप्शन है सौ से। इसका आंसर है सी, जीरो से। वाई अक्ष का प्रारंभ ज़ीरो से किया जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, जी रेखाचित्र मिलने से बनता है। पहला ऑप्शन है मौलिक समंक वक्र, दूसरा ऑप्शन संचयी समंक वक्र, थर्ड ऑप्शन है चल योगों का वक्र और लास्ट ऑप्शन है उपयुक्त तीनों वक्र। इसका आंसर है डी, उपयुक्त तीनों वक्र। जी रेखांकित मिलने से बनता है मौलिक समंक अंक, संचयी समंक वक्र और चल योगों का वक्र बनता है। आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, आवृत्ति वक्र के निर्माण के लिए बनाना आवश्यक है। पहला ऑप्शन है आवृत्ति आयत चित्र, दूसरा ऑप्शन है आवृत्ति बहुभुज, लास्ट ऑप्शन है ए और बी दोनों और लास्ट ऑप्शन है इन दोनों का ही नहीं। इसका आंसर है सी, ए और बी दोनों। आवृत्ति वक्र के निर्माण के लिए आवृत्ति आयत चित्र और आवृत्ति बहुभुज बनाना आवश्यक है। ये तो था आपका Assessment of Teaching and Learning का रिवीजन क्वेश्चन और सभी पेपर के आपको मैं रिवीजन क्वेश्चन दूंगी ताकि आपका पेपर अच्छा हो। ये जो आपका Assessment of Teaching and Learning है, आपको मिश्रा सर ने इसको बहुत अच्छी तरह पढ़ाया है, जिसमें आपका असेसमेंट, इवैल्यूएशन और आपका मेजरमेंट, इसको बहुत डिटेल में पढ़ाया है, इसे भी आप देख लीजिए। इसका MCQ भी आपको दोनों पार्ट मिल चुके हैं, इसे भी आप देख लीजिए, जिससे आपका पेपर बहुत अच्छा हो सके। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए। आप लोग का कमेंट करने से, आप लोग के लाइक करने से मोटिवेशन मिलता है और इसे आगे करने का कोशिश भी करने का अच्छा लगता है। तब तक के लिए धन्यवाद। के पेपर के लिए बेस्ट ऑफ लक।